लोक जनशक्ति पार्टी चुनाव लड़ेगी, उन सीटों पर चुनाव लड़ेगी। बहुत जल्द मेरे भी कार्यक्रम अब वहां पर शुरू हो जाएंगे। कौन गठबंधन में कौन स्वागत कर रहा है, कौन विरोध कर रहा है, इस तरह।
ivtv देखता है इंडिया।
राजनीति और शतरंज में ज्यादा फर्क नहीं होता है और यही वजह है कि दोनों ही चाल बहुत सोच समझ के चली जाती है। एक भी चाल उल्टी पड़ी तो खेल बिगड़ सकता है और ऐसा ही कुछ हुआ है nitish kumar के साथ। chirag को हल्के में लेने की गलती NITISH को भारी पड़ सकती है, क्योंकि अब chirag paswan ने ऐलान कर दिया है विधानसभा की दो सीट जहां पर उपचुनाव होने हैं वहां एलजेपी अपना उम्मीदवार उतारेगी। कहीं ना कहीं इस ऐलान के बाद NITISH ही नहीं आरजेडी सहित बीजेपी की भी मुश्किलें बढ़ जाएंगी। chirag paswan एक के बाद एक ऐसे ऐसे दाव चल रहे हैं जिससे वो अपनी ताकत का एहसास तमाम पार्टियों को करवा सकें और खासकर nitish kumar को। अब chirag paswan ने उपचुनाव लड़ने का ऐलान करके सभी पार्टियों की मुश्किलें बढ़ा दी हैं। आपको बता दें कि बिहार के तारापुर और कुशेश्वर स्थान विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं। इसकी वजह इस सीटों के विधायक मेवालाल चौधरी और शशिभूषण हजारी का असमय निधन है। तारापुर सीट से जदयू के मेवालाल चौधरी ने राजद के दिव्य प्रकाश को हराया था। वहीं कुशेश्वर स्थान से जेडीयू के शशिभूषण हजारी ने कांग्रेस के अशोक कुमार को हराकर जीत दर्ज की थी। यानी कि दोनों ही सीटों पर जेडीयू का कब्जा है। ऐसे में chirag paswan का ये ऐलान nitish kumar की नींदें उड़ा देगा।
पार्टी का ध्यान केंद्रित है कि उन दोनों सीटों पर, तारापुर की और कुशेश्वर स्थान की सीटों पर पार्टी की क्या रणनीति रहेगी, प्रत्याशियों का चयन की तैयारी चल रही है।
लड़ेंगे।
बिल्कुल लोक जनशक्ति पार्टी चुनाव लड़ेगी, उन सीटों पर चुनाव लड़ेगी। बहुत जल्द मेरे भी कार्यक्रम अब वहां पर शुरू हो जाएंगे। पार्टी के संगठन के लोग वहां पर ऑलरेडी समीक्षा बैठक कर रहे हैं। बहुत जल्द संसदीय बोर्ड की तरफ से भी औपचारिक घोषणा की जाएगी। बिहार के संसदीय बोर्ड की तरफ से भी इसकी औपचारिक घोषणा की जाएगी। तो मेरी प्राथमिकताएं आज की तारीख में अलग हैं। मेरा ध्यान पूरी तरीके से मेरे संगठन पर केंद्रित है, पार्टी को और मजबूत करने पर केंद्रित है।
अगर देखा जाए तो लोजपा के पास अपना एक जनाधार है जिस पर chirag अपनी पकड़ मजबूत रखना चाहते हैं। आपको बता दें कि 2020 के बिहार विधानसभा चुनाव में लोजपा ने भले ही केवल एक सीट पर जीत हासिल की हो, लेकिन जदयू, राजद और कांग्रेस को उसने काफी नुकसान पहुंचाया। chirag के उम्मीदवारों ने इन दलों के उम्मीदवारों के काफी वोट काटे थे। अब जब chirag ने उपचुनाव लड़ने का भी फैसला किया है तो इस बार फिर राजद, जदयू और कांग्रेस की मुश्किलें बढ़ गई हैं। पिछले साल हुए विधानसभा चुनाव में तारापुर और कुशेश्वर स्थान सीट पर एलजेपी ने भी अपने प्रत्याशी उतारे थे। तारापुर से मीना देवी को भी 11,000 तो कुशेश्वर स्थान में पूनम कुमारी को सिर्फ तेरह हजार तीन वोट मिले थे। ऐसे में एक बार फिर एलजेपी अपने उम्मीदवार उतारने जा रही है। इससे कहीं ना कहीं chirag paswan के जनाधार को और मजबूती मिलेगी। साथ ही chirag की ताकत लगातार जो बढ़ रही है, ऐसे में वो अपनी ताकत का एहसास चाचा पशुपति पारस से लेकर NITISH तक को करवा देंगे, ताकि आने वाले समय में जब chirag अपने पत्ते खोलें तो उन्हें कोई दिक्कत ना आए। chirag हर एक कदम बड़ा सोच समझकर उठा रहे हैं और इस बार chirag की सोच को देखकर लग रहा है कि वो जेडीयू से आर पार के मूड में है और इस उपचुनाव में nitish kumar को बता देना चाहते हैं कि हम किसी से कम नहीं हैं और हल्के में लेने की गलती कभी मत करना।